हार्दिक पटेल को लेकर लग रहा है कि बीजेपी के अंदर खिमे में भी डर का माहूल है इसलिए पार्टी में भी हार्दिक पटेल को अपने साथ लेने की कोशिश कर रही है पार्टी के एक मंतरी हैं जिन्नोंने हार्दिक को लेकर ऐसा बयान दिया है जो की काफी हैरान करने वाला है साथ इस बयान से लग रहा है कि बीजेपी अब हार्दिक को साधने में लगी हुई है मोधी सरकार में मंत्री सामाजिक न्यायराज मंत्री रामदास अठावले ने कहा ए कि पार्टीदारों को आरक्षन मिले या मेरी मांग है जो मैं बरसों से उठा रहा हूँ वो आगे कहते हैं कि मैं हार्दिक से कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस को समर्थन करने से पार्टीदारों को आरक्षण नहीं मिलेगा वो कहते हैं कि आरक्षण के लिए हार्दिक को प्रधान मंतरी और मेरे पास आना होगा वो कहते हैं कि बादचीत करके हमारी पार्टी संसद में आरक्षन का प्रिस्ताव लाएगी बीजेपी मंतरी ने इस तरह से बयान दे कर साब कर दिया है कि कहीं न कहीं वो भी हार्देक पटेल के बर्चस्त से डर रही है और अब तो किसी ना किसी बहाने से हार्देक को सारने की जुगत में है SPN 9 जुरूम की रिपोर्ट